तो hello friends, welcome to the Bindaas channel of this Banda Bindaas, जहाँ पे ये बंदा बिंदास आपसे करेगा कुछ बिंदास बातें। I hope आप सब लोग स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे और अपना वीकेंड जो है एंजॉय कर रहे होंगे और बारिश के भी मज़े ले रहे होंगे और अपनी सेहत का भी ध्यान रख रहे होंगे। आज हम मिले हैं एक ऐसी movie का review करने के लिए जिसका यंगस्टर्स जो है बहुत बेसब्री से इंतज़ार कर रहे थे। उस movie का नाम है Deadpool and Wolverine. जी हाँ, ये movie कल जो है रिलीज़ हो चुकी है 26 को और मैंने ये movie देख ली है और मैं आज आपके लिए लाया हूँ इस movie का review. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये पहली superhero movie है जो R-rated feature की गई है, जिसमें इसका जो लैंग्वेज है वो फाउल लैंग्वेज है और इसमें जो लैंग्वेज जिस तरह से यूज़ की गई है वही इसकी USP है और वही इस movie को जो है वो खास बनाती है और यंगस्टर्स में ये बहुत फेमस है। ये movie Deadpool की थर्ड movie है। इसके पहले दो मूवीज़ और आ चुकी हैं, Deadpool 1, Deadpool 2, और ये movie में जो है Deadpool और वोल्वरिन दोनों एक साथ आए हैं। तो इसमें जो है पूरा मज़ा जो है आपको देखने को मिलेगा। तो ये एक बहुत अच्छा एक्सपेरिमेंट है और ये movie भी जो है वो इस पूरे कंसेप्ट को बहुत अच्छे से भुनाती है और यहाँ पे आपको उन दोनों की फाइट भी देखने को मिलेगी और उन दोनों का ब्रोमांस भी देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे ये movie जो है बहुत ही मज़ेदार है और जो Deadpool के फैंस है और जो वोल्वरिन के फैंस हैं उनके लिए ये एक ट्रीट की तरह movie जो है काम करती है। जैसा कि most of the super hero movies आजकल जो है वो multiverse का कंसेप्ट लेके आगे बढ़ रही हैं और उनकी कहानियाँ वैसे ही आगे कंटिन्यू कर रही हैं, वैसे ही Deadpool and Wolverine में भी multiverse का कंसेप्ट लिया गया है। और जो tva का जो कंसेप्ट था, जो टाइमलाइंस थे और जो वेरिएंट्स का कंसेप्ट था, जो आपने loki अगर वेब सीरीज़ अगर देखी होगी तो आपको बहुत अच्छे से वो समझ में आया होगा और वही कंसेप्ट यहाँ पे दिखाया गया है, tva दिखाया गया है और tva का जो टाइमलाइंस है, अलग अलग टाइमलाइन, जो Deadpool की टाइमलाइन है और ऐसी बहुत सारी टाइमलाइंस है जिसमें अलग अलग डेडपूल्स भी हैं। तो वहाँ से कौन सी टाइमलाइन में वोल्वरिन है और कौन सी टाइमलाइन में Deadpool है और Deadpool की टाइमलाइन को क्या खतरा है और कैसे वो अपनी टाइमलाइन को बचाता है, ये सब इस movie में स्टोरी बनाई गई है। इसमें आपको दूसरे अर्थ से जो वेरिएंट्स डेडपूल्स हैं, कम से कम 100 वेरिएंट्स ऑफ डेडपूल्स आपको देखने को मिलेंगे। तो ये एक अलग ही कंसेप्ट था और वो देखने में मज़ा आया। तो जो डॉग Deadpool था वो भी बहुत मज़ेदार था, वो भी बहुत क्यूट था, वो देखने में मज़ा आया, वो आपको मेरे ख्याल से पसंद आएगा। तो gags और जो comedy है वो तो अपनी जगह पे है ही, बट स्टोरी भी अच्छी है। टाइमलाइन को और जो tva का जो कंसेप्ट है वो उन्होंने अच्छे से यूज़ किया है और उसको बहुत ही अच्छे से फिल्माया गया है। तो यहाँ पे आपको बहुत हंसी मजाक भी देखने को मिलेगा। और हाँ, मैं रिकमेंड करूँगा ये movie आप जो है hindi में देखिए, क्योंकि hindi में जो डायलॉग्स है वो बहुत ही मज़ेदार है। और अगर Deadpool की भाषा में बोला जाए तो यहाँ पे पूरा पैसा वसूल है। जो लोगों को Deadpool movie पसंद है उनको ये movie पसंद आएगी और इसमें जो Deadpool और वोल्वरिन की जो नोक झोंक है और जो उनका ब्रोमांस है वो भी पसंद आएगा और इसमें जो कैमियोज हैं वो भी बहुत शानदार हैं। तो आप ये movie फ्रेंड्स के साथ जाके एंजॉय कर सकते हैं और इसके मज़े ले सकते हैं। फैमिली के साथ आप शायद अवॉइड करेंगे क्योंकि इसमें जो लैंग्वेज है वो सीधी बात, नो बकवास है, कोई सेंसर नहीं किया गया है, सीधा बोला गया है। तो वहाँ पे आप शायद फैमिली के साथ जाना अवॉइड करेंगे और फ्रेंड्स के साथ आपको बहुत मज़ा आएगा, आप इसको एंजॉय कर सकते हैं। तो मुझे ये movie पैसा वसूल लगी है और इसमें FOX STUDIOS की भी अच्छे से बजाई है, तो बहुत मज़ा आएगा आपको देख के। hindi डब में मैं रिकमेंड करूँगा कि hindi डब में देखिए, इंग्लिश का मुझे पता नहीं है बट hindi डब में मज़ा आएगा। और movie जब एंड होगी तो एक पोस्ट क्रेडिट सीन है जो एकदम लास्ट में आएगा, क्रेडिट्स बहुत लंबे चलेंगे और बाद में एक पोस्ट क्रेडिट सीन है वो जस्ट एक comedy के लिए है जो movie से रिलेटेड ही है लेकिन एक कहानी को आगे बढ़ाने के लिए नहीं है, बस एक comedy के लिए है। तो अगर आप चाहें तो आप रुक सकते हैं, पूरा क्रेडिट्स एंड हो जाने दीजिए, उसके बाद पोस्ट क्रेडिट सीन है वो आपको अच्छा लगेगा। तो ये था मेरा review आज के लिए। मैं इस movie को दूंगा 4 स्टार्स आउट ऑफ 5 एंड मैं रिकमेंड करूंगा कि आप यंगस्टर्स हैं, आपको Deadpool की फर्स्ट और सेकंड movie अगर अच्छी लगी है तो ये movie भी देखिए, आप एंजॉय करेंगे और अपना वीकेंड जो है वो मज़ेदार बनाएंगे। तो Deadpool की भाषा में अगर बोला जाए तो झंड फकीरो मौज करो। अगर आपने ये movie पहले से देख ली है तो मुझे बताइए आपको ये movie कैसी लगी। तो यही था मेरा review आज के इस movie के लिए। अगले वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए टेक केयर।